नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों UPSSSC के पुराने पेपर्स को दोस्तों यहाँ पर लेके आ चुके हैं और ये दोस्तों सामान्य हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर दो है। सौ परसेंट दोस्तों इसमें से फंसेगा क्योंकि ये पुराने पेपर्स हैं, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए दोस्तों ये इंपॉर्टेंट होगा। तो सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन है, व्यवहृत दोस्तों जो है इसका पर्यायवाची या फिर पर्याय बताना है, इसका पर्यायवाची क्या होगा। तो व्यवहृत का दोस्तों जो होता है आचरित होता है, आचरित इसका पर्यायवाची या फिर पर्याय होता है। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट बात करेंगे य र ल व जो है ये किस वर्ग का व्यंजन है। दोस्तों आपको बताना है य र ल व जो है ये किस वर्ग का व्यंजन है। तो जानते हैं आप जो है उच्चारण करेंगे य र ल व तो क्या है, अंतर अंदर से निकलता है, तो अंतस्थ व्यंजन। याद करना बहुत ही आसान है, अंतस्थ व्यंजन है दोस्तों य र ल व, ठीक है। साथ ही साथ अगर उष्म व्यंजन आ जाता है, ऑप्शन में आपका उष्म व्यंजन है तो वो जो आपका श श ह होता है। अगर आपका दंत आ जाता है, दंत आपका त वर्ग है और ल और स है दोस्तों, तालव्य व्यंजन आ जाता है ऑप्शन में जैसा कि है, तो च वर्ग और य और श आ जाता है, ठीक है। तो ये सब है, लेकिन यहाँ पर य ल पूछ रहा है तो अंतस्थ व्यंजन है। नेक्स्ट बात करेंगे निम्न में से कौन सा संधि विच्छेद सही नहीं है, गलत वाला बताना है, कौन सा जो कि आपका संधि विच्छेद सही नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर आपका एक प्लस एक संधि विच्छेद जो है ये अशुद्ध है, इसका जो है एक का प्लस एक है ना, तो यहाँ पर एक और प्लस एक आपका होना चाहिए, एक एक होता है, ठीक है। तो ये वाला जो है आपका गलत है। बाकी आपका जगदी जगदीश दोस्तों ये जगत धन ईश आपका हो ही जाएगा, ऋण मतलब री और न आपका जो है ऋण हो जाएगा, व्यंजन संधि आपका हो जाएगा, और तप धन वन आपका हो जाएगा तपोवन, विसर्ग संधि आपका हो जाएगा। तो ये एक एक के लिए एक प्लस एक होता है, ये आपका एक लिखा है, यही गलत है। नेक्स्ट बात करेंगे निर्जल में कौन सी संधि होगी। निर्जल में दोस्तों कौन सी संधि होगी, तो निर्जल में दोस्तों आपका जो है निह प्लस आपका जल यानी विसर्ग संधि आपका हो जाएगा, बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे निम्न में से किस विकल्प के सभी शब्दों में उपसर्ग तथा प्रत्यय दोनों का प्रयोग हुआ है, मतलब उपसर्ग और प्रत्यय वाला कौन सा इनमें से ऑप्शन जिसमें दोनों का प्रयोग हुआ है दोस्तों। तो यहाँ पर आपका पत्रकार और वाहवाही जो है यानी ऑप्शन नंबर डी, पत्रकार और वाहवाही में मतलब यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा वाहवाही में दोस्तों, और पत्रकार या फिर पत्रकार और वाहवाही में आपका जो है उपसर्ग और यहाँ पर आपका प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, डी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। एक सेकेंड, नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट बात करेंगे पुस्तकालय शब्द किस समास का उदाहरण है दोस्तों। पुस्तकालय कौन सा समास का उदाहरण है ये आपको बताना है। तो तत्पुरुष समास यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, तत्पुरुष समास पुस्तकालय उदाहरण है दोस्तों।
दोस्तों आपका पुस्तक के लिए आलय, आलय मतलब घर होता है, तो यहाँ पर के लिए यानी संप्रदान तत्पुरुष आपका हो जाएगा, ए बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्न में से कौन सा कर्मधारय दोस्तों जो है समास का उदाहरण है। इनमें से कौन सा है जो कि कर्मधारय समास का उदाहरण है? तो यहाँ पर दोस्तों क्वालिटीज़ की बात होगी तो पकड़ लेंगे आप। तो यहाँ पर आपका कौन सा है, श्याम सुंदर, यही यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, डी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। श्याम सुंदर दोस्तों कर्मधारय समास आपका हो जाएगा। और यहाँ पर जो सतसई है मतलब सात सौ का जो है यहाँ पर <clears throat> सात सौ का दोस्तों यहाँ पर जो समाहार मतलब यहाँ पर सात की बात है यानी द्विगु ये हो जाएगा। राजगृह जो है राजा का घर या फिर राजा का गृह जो हो जाएगा आपका, तत्पुरुष ये भी हो जाएगा। और चतुर्भुज में दोस्तों यहाँ भी चार की बात हो रही है चतुर्भुज में, तो दोस्तों चार अगर यहाँ पर बहुब्रीही दिया हुआ है तो बहुब्रीही मारेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो है विष्णु जी को अधिकतर ये कहते हैं, लेकिन अगर नहीं है ऑप्शन में तो द्विगु भी मार सकते हैं। तो यहाँ पर कर्मधारय आपका जो हो जाएगा श्याम सुंदर। नेक्स्ट बात करेंगे, श जो है षटकोण वाला श है का उच्चारण स्थान बताना है। ये दोस्तों आप श उच्चारण करेंगे पता चलेगा ये जो है आपका जीभ जो है मुड़ जा रहा है, मूर्धन्य वाला हो जाएगा। डी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तालु की जब बात आएगा याद रखिएगा, तालु का जब भी बात आएगा तो ये आपका च वर्ग वाला होता है। ल वर्ग, ल वर्ग का जो उच्चारण स्थान होता है वो दंत होता है, और क का आप जानते हैं कि मतलब क ख ग घ जो है ये कंठ। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्न में से तद्भव शब्द है कौन सा, इनमें से जो है तद्भव है वो आपको पहचानना है। तद्भव तत्सम में मैंने आपको बताया था, तद्भव मतलब हिंदी वाला और तत्सम मतलब कि संस्कृत वाला। तो पुष्प होता है संस्कृत में, हिंदी में फूल होता है, तो डी जो ये आपका तद्भव है। बाकी दोस्तों जो है हद जो हरिद्रा है ये दोस्तों जो है आपका तत्सम है, और आपका पर्यक जो है ये ये भी आपका है, सूची भी आपका, सभी जो है तत्सम या फिर कहें संस्कृत वाले हैं, हल्दी के लिए होता है। नेक्स्ट बात करेंगे, किस विकल्प में सही विलोम युग्म नहीं है, नहीं वाला बताना है, गलत वाला बताना है दोस्तों। कौन सा शब्द युग्म है जिसमें विलोम युग्म सही नहीं है? तो सुगम संगम दिया हुआ है, पहले ये गलत है। सुगम संगम दोस्तों सुगम और दुर्गम होता है, तो ये आपका ए विलोम ठीक नहीं है। बाकी आपका भोक्ता और जो भोग्य ठीक है, और यहाँ पर प्रसन्न और विपणन, विपणन दोस्तों ये आपका सही है। समास और व्यास आपका दिया हुआ है, यानी ए जो ये सही नहीं है विलोम युग्म। नेक्स्ट बात करेंगे, किस विकल्प में सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची नहीं है।
इनमें से कौन सा है जो कि पर्यायवाची नहीं है दोस्तों? तो आपका रसना हो जाएगा, जिह्वा हो जाएगा और जव, जवान जो हो जाएगा, ये दोस्तों परस्पर पर्यायवाची हैं। कौन सा नहीं है? तो दोस्तों आपका जो नहीं है वो है आपका चाप, धनु और चपला। ये दोस्तों चाप चपला जो होता है वो विद्युत के लिए होता है। धनु जो है आपका दोस्तों ये आपका सारंग, चाप और ये कहते हैं, तो ये ये दोनों सेम है, लेकिन चपला जो है बिजली का या फिर विद्युत का होता है, तो ये दोनों अलग हैं। तो यहाँ पर यही इसका राइट आंसर हो जाए, यही पर्यायवाची नहीं है बताना था। निर्वाण, कैवल्य और मुक्ति ये सभी एक ही चीज़ है। अब जानते हैं कुबेर या फिर राज राज जो दिया है, <clears throat> यक्षराज दिया है, ये सभी एक ही है। नेक्स्ट बात करेंगे, किस विकल्प में शब्दयुग्म का अर्थ भेद सही नहीं है? सही नहीं वाला बताना है, कौन सा इसमें गलत है। तो दोस्तों आप जानते हैं कि यहाँ पर आपका ऑप्शन आपका दिया है प्रवाल और प्रवार, यहाँ पर आपका जो है अर्थ भेद दिया है मूंगा और वस्त्र। तो दोस्तों ये बिल्कुल ही अर्थभेद सही है। दामन और दमन दिया है, तो जो आपका दामन है ये आपका आंचल की बात हो रही है, और दमन मतलब दबाना, दबाना कुचलना से रिलेटेड है। नेति और नेति जो है यहाँ पर नेति तुरंत छोटी की मात्रा, यहाँ पर नेति मतलब बड़ा है, बड़ी की मात्रा है, तो इस नेति का मतलब आपका अनंत बता रहा है और यहाँ पर बदना बता रहा है, जबकि यहाँ पर आपका अनंत यहाँ पर इसका होना चाहिए और यहाँ इसका मतलब होता है बदना नहीं, इसका होता है झुका हुआ। तो यहाँ पर जो है अनंत ये इसका मतलब होता है या फिर झुका हुआ, और इस नेति का मतलब होता है दोस्तों यहाँ पर मयानी की रस्सी। तो यहाँ पर बदना दिया है, यही इसका गलत है। बाकी आपका अनल मतलब आप जानते हैं आग हवा ये सब ठीक है, अनिल मतलब हवा होता है, अनल मतलब आग होता है, बाकी सब ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे निम्न में से तत्सम शब्द है, कौन सा इसमें से तत्सम है वो बताना है। तत्सम मतलब संस्कृत वाला, तो पुष्प अभी हम बात ही कर रहे थे, ये आपका जो है तत्सम शब्द है या फिर संस्कृत वाला है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर हो जाएगा वो पुष्प हो जाएगा। देखिए सुआ जो दिया है इसको सूख कहते हैं मतलब संस्कृत में तत्सम में। पलंग का दोस्तों पर्यंक आप जानते हैं, और पिया का दोस्तों प्रिय कहते हैं। तो ये सब दोस्तों जो है आपके तद्भव हैं। नेक्स्ट बात करेंगे निम्नलिखित शब्दों पर विचार कीजिए। विचार क्या करना है कि किस विकल्प में सभी शुद्ध हैं वो आपको बताना है। तो दोस्तों जो ऑप्शन दिया हुआ है देखिए अतिशयोक्ति देखने में लग रहा है कि गलत है, आधा सा होना चाहिए, लेकिन बिल्कुल ये सही है। अतिशयोक्ति ऐसे ही लिखा जाता है। दुर्गति में जो र है दोस्तों ये ग के ऊपर रहता है, उड़नतुआ र की तरह रहता है, ये गलत है। बाकी आपकी मरीची भी ठीक है, अतिशयोक्ति भी ठीक है और निर्धि भी ठीक है। तो यानी ऑप्शन जो सही हो जाएगा वो एक तीन चार हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल ही ठीक उत्तर हो जाएगा, सभी शुद्ध इसी में है।
नेक्स्ट बात करेंगे, व्याकरण की दृष्टि से निम्न में से कौन सा शुद्ध वाक्य है? व्याकरण की दृष्टि से कौन सा इसमें से शुद्ध है? तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे, उसे अनुत्तीर्ण होने की आशंका है, उसे अनुत्तीर्ण होने का शक है, शक नहीं आशंका होता है। उसे अनुत्तीर्ण होने की आशा है, ये भी आशा थोड़ी होता है, गलत है। उसे अनुत्तीर्ण होने का संशय, संशय नहीं आ, आशंका वाला होगा। ए बिल्कुल ही ठीक उत्तर हो जाएगा, ठीक है, ए बिल्कुल ही शुद्ध हो जाएगा, बाकी आपके अशुद्ध हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, किस वाक्यांश के लिए प्रयुक्त शब्द सार्थक नहीं है? किस वाक्यांश के लिए प्रयुक्त शब्द दोस्तों सार्थक नहीं है? तो यहाँ पर झाग से भरा होना यानी फेनिल बिल्कुल ठीक है। और यहाँ पर जो है जो वचन से परे हो उसको क्या कहते हैं? वाचाल कहते हैं। तो दोस्तों देखिए जो वचन से परे होता है उसको क्या कहते हैं? उसको वचनातीत कहते हैं। क्या कहते हैं? वचनातीत। वाचाल किसको कहते हैं? जो बहुत बोलने में जो है चालाक होता है, या फिर कहें तो ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। बी बिल्कुल ही ठीक उत्तर यहाँ पर हो जाएगा। शराब बनाने वाले को क्या कहते हैं? कलवार, ये ठीक है। और जंगल में लगने वाली आग को क्या कहते हैं? दावा नल कहते हैं, ये भी ठीक है। तो जो गलत था उसमें वाचाल था, जो ज़्यादा बोलता है, या फिर कहें कि जो बोलने में जो है क्या कहते हैं, चालाक कहते हैं, या फिर बोलने में बहुत निपुण होता है, उसको उसके लिए वाचाल का उपयोग करते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, एकल का विलोम शब्द है। एकल का जो विलोम शब्द हो जाएगा वो आपका हो जाएगा दोस्तों बहुल, ए बिल्कुल ही ठीक उत्तर हो जाएगा। पर्याप्त पर्याप्त का दोस्तों अपर्याप्त हो जाएगा, और अकेला का आपका क्या हो जाएगा? अकेला का आपका जो है दुकेला हो जाएगा, उपयुक्त का आपका अनुपयुक्त हो जाएगा। तो ए बिल्कुल ही ठीक उत्तर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, दर्प का पर्यायवाची कौन सा है? दर्प का जो पर्यायवाची है दोस्तों वो आपका है अहंकार। दर्प का जो पर्यायवाची है वह अहंकार है, दंभ है, घमंड है, मान है, अभिमान है, गर्व है, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों जो है व्यथा है, व्यथा का क्या होता है? दुख है, वेदना है, विपदा है, शोक है, खेद है, कष्ट है, संताप है, अफसोस है। स्वाभिमान का क्या होता है भैया? स्वाभि स्वाभिमान का आपका आत्मगौरव, आत्मसम्मान, ये सब होता है। तिरस्कार का बेइज्जती इत्यादि ये सब आपका होता है। नेक्स्ट बात करेंगे, मन को हरने वाला, इसको क्या कहते हैं? इसको दोस्तों मनोहर कहते हैं। मनो मनोहर, मन मन को हरने वाला मनोहर कहते हैं। बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आपका दिया है मर्म तक जो पहुँचने पहुंचकर जो है अनिष्ट प्रभाव डालता है उसको क्या कहते हैं? उसको दोस्तों कहते हैं मर्मानंतक, मर्मानंतक दोस्तों कहते हैं इसको, मर्मांतक दोस्तों इसको कहते हैं। और यहाँ पर दोस्तों जो है अगर एकदम उन्मत्त जो होता है, मद में जो उन्मत्त होता है उसको मनमस्त, सॉरी मदमस्त कहते हैं, उसको मदमस्त कहते हैं जो मन से उन्मत्त होता है। नेक्स्ट बात करेंगे गागर में सागर भरना, ये जो मुहावरे का अर्थ क्या है? तो गागर में सागर भरने का मुहावरे का अर्थ थोड़े में बहुत, या फिर थोड़े शब्द में बहुत कहना, या फिर थोड़े में बहुत कुछ कह जाना, ये सब आपका होता है। तो बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों जो है यहाँ पर बहुत जो है क्या है, दो दोहों की रचना करना, दोहों की जो रचना करता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको दोस्तों दोस्तों यहाँ पर गागर में सागर करना, दोहे नहीं, ये ये नहीं होगा। मतलब यहाँ पर राइट आंसर आपका थोड़े में बहुत करने के लिए गागर में सागर भरना ये होता है, ठीक है। बहुत बोलने वाले को क्या वाचाल कहते हैं आप जानते ही हैं। कम बोलेगा तो दोस्तों उसको अल्पभाषी कहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। इसमें शुद्ध वर्तनी कौन सा, मैंने महत्वाकांक्षा जो है ये कौन सा ठीक लिखा गया है? तो दोस्तों जो महत्वाकांक्षा लिखा गया है वो आपका महत्वाकांक्षा होता है, महत्वाकांक्षा यानी महत्व ये है तो यहाँ पर आ की मात्रा नहीं है। यहाँ पर देखेंगे तो तो दोस्तों यहाँ पर कुछ इस प्रकार का बना होना चाहिए, तो यहाँ पर ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। महत्वाकांक्षा जो है यहाँ पर आपका सी में बना हुआ ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से तीक्ष्ण का विलोम शब्द क्या है? निम्न में से तीक्ष्ण का जो विलोम है दोस्तों वो आपका क्या होगा इनमें से? तो दोस्तों यहाँ इसका राइट आंसर हो जाएगा कुंठित। विलोम बताना है, कुंठित यहाँ पर बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। तीव्र का क्या हो जाएगा? तीव्र का दोस्तों आपका मंद हो जाएगा या फिर मंथर हो जाएगा। तृष्णा का क्या हो जाएगा? तृष्णा का दोस्तों जो है तृप्ति या फिर वितृष्णा आपका हो जाता है। त्यागी का क्या होता है? गृही आपका हो जाता है। तो ये सब याद रखेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे गजवंदन का पर्यायवाची है। गजवंदन का जो पर्यायवाची है उसको कहते हैं मतलब गणपति, गजानन, मतलब गणेश जी का ये सब है। गणपति, गणनायक, लंबोदर, ये सब जो है, वक्रतुंड, अंबिकेप, ये सब जो है मैंने यहाँ पर गणेश भगवान का है, तो यहाँ पर सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे कांटों से भरा हुआ वाक्य के लिए नीचे दिए गए विकल्पों में से एक शब्द चुनिए। कांटों से भरे हुए के लिए दोस्तों जो एक शब्द है उसको कहते हैं कंटका कीर्ण। कंटका कीर्ण दोस्तों इसको कहते हैं कांटों से भरे हुए के लिए। और यहाँ पर जो है राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? डी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। विकीर्ण दोस्तों किसके कहते हैं? ये जो है आ, जो छित शया या फैला हुआ होता है उसको विकीर्ण कहते हैं, ठीक है।
एक सेकेंड, नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, दूध का दूध और पानी का पानी करना, ये मुहावरे का अर्थ आपको बताना है, बहुत ही आसान और लास्ट क्वेश्चन ये है, आप सभी लोग जानते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा उचित निर्णय करना, ठीक है, उचित निर्णय करना, दूध का दूध पानी पानी करना, यानी डी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट सॉरी यहाँ पर 25 क्वेश्चन आपके हो चुके हैं दोस्तों। नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट का इंतजार कीजिएगा। आशा करते हैं दोस्तों कि सेकंड नंबर जो है आपको प्रैक्टिस सेट पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे ही प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। हमारा वीडियो देखने के लिए सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Please like and share.